लोगसान लोगों का नहीं है कि विश्वास घात हुआ है यह हम ने तो नहीं करा है हम तो तैयार थे सीव शेना के साथ सरकार बननाने के लिए मगर सीवसेना की कुछ चीजे ऐसी थी जो हम मान नहीं सकते हैं पहले से था सारवजनिक प्रचार में मैंने कम से कम सवाव बार कहा प्रधान मंत्री जी ने कई बार कहा और स्वायम देवेंदर फड़नुष ने कई बार कहा कि अगर हमारी यूती की सरकार आती है बहुमत आता है तो मुख्यमंत्री देवेंदर फड़नुष बनेगे किसी ने कॉंट्राडिक नहीं किया अब कुछ नहीं सरते आती है तो हमारे लिए इस पर हमारा रिजर्वेशन भी है पाटी उचित समय पर इस पर विचार करेगी परंतु मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि राष्ट्रपती सासन पर जो हाय तोबा मची है वो कोरी जनता की सिंपती प्राप्त करने की निरर्थक एक्सराइज है निरर्थक कवायहत है इसके अलावे कुछ नहीं इतनी जल्दी क्या थी मतलब अगर जैसे अरुनाचल में या गोआ में बहुत वक्त दिया जाता था तो फिर ऐसे क्यों था कि इतनी जल्दी क्या थी यहां जल्दी नहीं की गई अठारा दिन का समय दिया है पहले मेरी बात चुनते हैं पूरी प्रक्रिया मैं बताता हूं कि एसेमली की नोटिफिकेशन के बाद अठारा दिन तक राजयपाल ने रहा देखी और अठारा दिन तक कोई भी पार्टी अथवा पार्टियां अगर उनके पास बहुमत है तो राजयपाल को कभी भी अप्रोच कर सकते हैं नोता देने का तो तब समय जब विदान सभा की अवदी समाप्त हो गई յिदान सभा के बांच साल समाप्त हो गई तो राजयपाल को एक्षन लेना होता है तो उन्होंने हर एक पार्टी को लिख कर रेकोर्ड के लिए पुछा अन्य था जब विदान सबार नौटिफाइड हो जाती है और उसकी अधिसुचना बाहराने के बाद तुरंत ही कोई भी पार्टी अथ्यवा पार्टीयों का समू बहुमत बनाकर राजेपाल महोदे के पास जा सकता था ना सीविशना गये ना इंसिपी गई ना कंग्रेस गई ना हम बना पाएं मटलब भरति देंटा पार्टी बनाई तो राजेपाल क्या करते और दूसरी बात यह कह रहे है कि अमें एक दिन दिया हमें दो दिन दिया सबको समय दिया है अब समय है आज भी अगर किसी के पास बहुमत है तो राज्यपाल महोदे का संपर्क करके वो दावा कर सकता है। और जहां तक लोगों को मौका देने का सवाल है। मैं आपको बता रहा हूँ समुता जी आज भी मौका है। आज भी वो इखटा होकर अभी जा सकते हैं राज्यपाल के पास। कर रहा है। और एक समविधानिक पत को राजनिती के अंदर इस तरह से घर्षिपना मैं नहीं मानता लोग तंत्र के लिए स्वस्त परमपरा है। कि एक तर्फा फैसला था राज्यपाल का क्या आप उसे बिल्कुल ही मैं मानता हूं कि राज्यपाल महुदय ने उचीत ही काम किया है क्योंकि आज भी सभी लोग सरकार बना सकते हैं। कि अगर वहुमत है तो अज तक नहीं गया चलो एक दिन की जगद दो दिन करते आज तो पांच वादीन है सिख्षेना को मुझे नहीं करना है आगे क्या करना परन्तु अभी सब के पास समय है को कोई भी जा सकता है किसका मौका चिन लिया कैसे मौका चिन लिया मेरी तो कपिल सिबल जैसे विद्वान वकिल इस प्रकार की बचकाना अर्गुमेंट्स बचकाना दलिले देश के सामने रखते हैं कि हमारा मौका चिन लिया अरे भई आपको मौका है ही आप बनाओ ना अमिच्छा जी एनाय के साथ बाद करने के लिए धन्यवाद महाराष्ट्र में जो चल रहा है बहुत से एलिगेशन से खरगे जी कह रहे है कि जब साड़े आठ बजे तक का वक्त दिया गया थो फिर जल्दबाजी क्या थी पांच बजे क्यूं राश्ट्रपती शासन सब्लाने की प्रक्रिया पर जो विपक्स की प्रतिक्रिया हैं मैंने पूरी सुनी है एक कोरी राजनीती है इसके अलावे कुछ नहीं कहीं पर भी मेरी धुरुष्टी से राज्य पाल महाुदय ने कहीं पर भी सम्विधान को तोडने मरोडने का कोई प्रयास नहीं किया है जहां तक पर्टिकुलर सवाल जहो आपका है कि 8 बचकर 30 मिनिट तक का सामका समय दिया था और बीच में राज्यपाल महोदय ने राश्टरपती सासन की अनुसंसा कैसे की मैं आपको बता दू कि सायद वो अपने साथी को पूछ का नहीं बना सकते हैं उसके बाद में राश्टरपती महोदय को साड़े आठ बाजे तक हूखने का कोई अचित्य ही नहीं है लेकिन इतनी जल्दी क्या थी मतलब अगर जैसे अरुनाचल में या गोवा में बहुत वक्त दिया जाता था तो फिर ऐसे क्यों था कि इतनी जल् समय ने दिया यह जल्दी नहीं की गई अठारा दिन का समय दिया है पहले मेरी बात चुनते हैं पूरी प्रक्रिया मैं बताता हूं कि एसेंबली की नौटिफिकेशन के बाद अठारा दिन तक राजयपाल ने रह देखी और अठारा दिन तक कोई भी पार्टी अथवा पार नौट आरिक को विधान सभा की अवदी समाप्त हो गई विधान सभा के 5 साल समाप्त हो गई तो राजयपाल को एक्सन लेना होता है तो उन्होंने हर एक पार्टी को लिख कर रेकोर्ड के लिए पुछा अन्य था जब विधान सभा नोटिफाइड हो जाती है और उसकी ना एन्सिपी गई ना कॉंग्रेस गई ना हम बना पाएं मतलब भारती जनता पाटी बनाई तो राज़ेपाल क्या करते हैं और दूसरी बात यह कह रहे हैं कि हमें एक दिन दिया हमें दो दिन दिया सबको समय दिया है अब समय है ना आज भी अगर किसी के पास भूमत है तो राज़ेपाल महोदे का संपर करके वो दावा कर सकता है और अगर भांग नहीं कर रहे तो फिर राष्टपती शासन दाने के जरूरत थी कि आरोप यह भी लग सकता है कि अन्यत आप भारती जनता पाटी की सरकार को चला रहे हैं और जहां तक लोगों को मौका देने का सवाल है मैं आपको बता रहा हूं समुता जी आज भी मौका है आज भी वो इखटा होकर अभी जा सकते राज़ेपाल के पास अगर संख्या है तो संख्या बतानी पड़ेगी अगर संख्या बन जाती है तो कोई भी आज भी हम भी संपर्क करते हैं वो भी संपर्क कर सकते हैं मौकार न देने का सवाली कहा है? तो क्या आप संपर्क करेंगे? देखे मैं इस बात पर नहीं हूँ. मैं इस बात पर हूँ कि इस मुद्दे पर विपक्स कोरी रादनिती कर रहा है. और एक समविधानिक पत को रादनिती के अंदर इस तरह से घरसेटना. मैं नहीं मानता लोग तंत्र के लिए स्वस्त परमपरा है. और जिनको भी मौका चाहिए उनको आज भी मौका है. उल्टा उनको तो दो दिन मांगते थे, हमने छे महीना दे दिया है. मैं आज कहना चाहता हूँ कि राजयपाल महुदय ने सबको छे महीने का समझ दे दिया. बनाओ भी सरकार. तो जो शिवसेना कह रही है कि ये एक तरफा फैसला था राजयपाल का. क्या आप उसे बिल्कुल ही नचाहिए? मैं मानता हूँ कि राजयपाल महुदय ने उचीत ही काम किया है. क्यूंकि आज भी सभी लोग सरकार बना सकते हैं. अगर बहुमत है तो आज तक नहीं गया. चलो एक दिन की जगए दो दिन करते हैं. राजय तो पांच वा दिन है सिवशना को मुझे नहीं करना है. आगे क्या करना है? परन्तु अभी सब के पास समय है. कोई भी जा सकता है. किसका मुझा चिन लिया? कैसे मुझा चिन लिया? मेरी तो समझ में नहीं आता. कपिल सिबल जैसे विद्वान वकिल इस प्रकार की बचकाना आर्गुमेंट्स, बचकाना दलिले देश के सामने रखते हैं कि हमारा मुझा चिन लिया. अरे भी आपको मुझा है ही, आप बनाओ ना. पर ये क्या constitutionally सही है, यानि कि single largest party जो है वो कोशिशी नहीं कर रही है और ऐसे लग रहा है जैसे कि mandate आप उसका मजाक उड़ा रहे हैं. हम एक alliance में चुनाव लड़े थे, हम single largest party थे, मगर हम काफी सीटे नहीं लड़े थे, हमारी साथी दल लड़ा था, जब साथी दल ने condition ऐसी रखना चाहिए, जो हमें स्विकारिय नहीं है, और हम अकले सरकार नहीं बना सकते हैं, हमारे पास 105 सीटे हैं, तो हम क्या कर सकते हैं मगर जो लोग डावा कर रहे हैं कि हमें सरकार बनाने का मौका मिले, मौका मिले, मौका मिले, मौका मिले, तो उनके पास मौका है इस पश्टता के लिए ही, मैं आज आपके साथ ये संबाद कर रहा हूं। मनजूर थी कि मेरी पार्टी का संसकार नहीं है कि कमरे में हुई बातों को सर्वजनिक करें और करना भी नहीं चाहिए सर्वजनिक जीवन की एक घरीमा होती है परंतु मैं अतना निस्चीत मानता हूं कि राज्यपाल सासन डालने से अगर किसी का नुक्सान गया है तो भारति का नहीं हुआ है अगर वो चाहते कि इस प्रकार का एक ध्रांटी खड़ा करकर देश की जनता की हम सिंपथी गेन करें तो मुझे लगता है कि इस देश की जनता की समझ पर उनको भरोसा नहीं है कि विश्वास घात हुआ है कि ये इस मगर हमने तो नहीं करा है हम तो तयार थे सीवशना के साथ सरकार बनाने के लिए मगर सीवशना की कुछ चीजे ऐसी थी चो हम मान नहीं सकते हैं पहले से थे था सार्वजनिक परचार में मैंने कम से कम सो बार कहा । प्रधानमंत्री जी ने कई बार कहा और सवाइम देविंदर फड़णविस्त ने कई बार कहा कि अगर हमारी यूति पिसरकार आती है प्रज़मित मंत्री दिवेंद्र फटन्विस्ट बनेगे किसी ने कॉंट्राडिक नहीं किया अब कुछ नहीं सरते आती है तो हमारे लिए इस पर हमारा रिजर्वेशन भी है पाटी उचीत समय पर इस पर विचार करेगी परन्तु मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि राष्ट्रपती शाषन पर जो हाय तोबा मची है वो कोरी जनता की सिंपती प्राप्त करने की निरठक एकसरसाइज है निरठक कवायःत है इसके अलावे कुछ नहीं चोनाव के लिए उसके बाद क्या मध्यावदी चुनाव हो निया महीं सूता हूँ मद्यावदी चुनाव हो जब छे महीं समाप्त हूंगे तब राज़यपाल समविधान के हिसाब से इस पर उचित विचार करकर कानूनी सलाह लेकर आके बढ़ेंगे परन्तु मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि जो लोग कहते हैं कि हमें मौका नहीं दिया गया राश्टरपती महोदय ने बड़ा गहरसम वेधानिक काम कर दिया है हमारा मौका चिन लिया डेमोकरेसी में हमारा राइट है मैं उनको कहना चाहता हूँ कि आपका राइट आज भी है आपके पास संख्या नहीं आपके पास अगर संख्या है तो आप जाकर सरकार बना लीजिए धन्यवाद